हेलो एवरीवन, एक बार फिर आप सभी का JINC nursing and medical entrance exam के इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। काफी लंबे समय के बाद RUHS Rajasthan University of Health Science ने B.Sc Nursing Entrance का एग्जाम फॉर्म और एग्जामिनेशन शेड्यूल को रिलीज किया है। आप सभी का इंतजार ऑलमोस्ट खत्म और अब लगना होगा इस जंग को जीतने के लिए। तो क्या है इंफॉर्मेशन B.Sc Nursing Entrance के इस कमिंग एग्जाम के बारे में शॉर्टली आपके साथ शेयर करता हूं और कैसे करनी है तैयारी ये भी मैं आपको बताने वाला हूं बच्चों। Okay, B.Sc Nursing Entrance RUHS exam की संपूर्ण जानकारी ध्यान से देखिएगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कौन-कौन वो बच्चा है जो इसका फॉर्म भर सकते हैं। बहुत सारे बच्चों को ये क्वेरी रहती है, तो मैंने क्लियर मेंशन किया है। क्वालिफिकेशन जो है B.Sc Nursing Entrance exam देने का वो है ट्वेल्थ पास, और ट्वेल्थ पास के साथ पीसीबी सब्जेक्ट होना जरूरी है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, ये तीन मेन सब्जेक्ट है, साथ में इंग्लिश भी रहता है। देन एज जो है, जो बच्चे इस B.Sc Nursing Entrance exam का फॉर्म भरेगा उनकी एज मिनिमम 17 ईयर होना चाहिए फॉर द बोथ मेल और फीमेल। एक खास बात और है बच्चों, ये अकेला ऐसा एग्जाम है नर्सिंग एंट्रेंस का जहां पर मेल और फीमेल दोनों फॉर्म भर सकते हैं। ज्यादातर आपने देखा होगा फीमेल को प्रायोरिटी दी जाती है, बट यहां पर दोनों को ऑप्शन दिया हुआ है। तो कम से कम आपकी उम्र 17 साल कंप्लीट हो चुकी हो या आने वाले 31 दिसंबर तक कंप्लीट होगी तो आप ये फॉर्म भर सकते हो। ये सबसे पहला एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया याद रखना है। मैक्सिमम एज कभी-कभी पूछा जाता है, कुछ बच्चे जो है अभी भी नर्सिंग करने का सपना देख रहे हैं गवर्नमेंट से, तो मैक्सिमम जो है मेल की जो एज होगी वो 25 ईयर तक का मेल ये फॉर्म भर सकता है और 31 दिसंबर 2021 से पहले ये एज पूरी होनी चाहिए। वहीं हम फीमेल की बात करें तो फीमेल 28 ईयर तक ये फॉर्म भर सकती है और उनकी भी एज जो है 31 दिसंबर 2021 से पहले कंप्लीट होना चाहिए। ये एक अलग क्राइटेरिया मेल और फीमेल का एज का, बट याद रखना दोनों का मिनिमम 17 साल जरूरी है। मैक्सिमम मेल में 25 और फीमेल में 28 साल की फीमेल तक ये फॉर्म भरा जा सकता है। देन सेक्स मैंने ऑलरेडी लिखा, मेल फीमेल दोनों के लिए ये एग्जाम इंपॉर्टेंट है। देन अब आता है कि सर ट्वेल्थ में कितने परसेंटेज है। इस बार तो खूब परसेंटेज बने, तो मुझे नहीं लगता कोई ऐसा बच्चा होगा जो परसेंटेज की वजह से फॉर्म नहीं भर सके। इस बार तो बहुत जबरदस्त परसेंटेज है। तो, अ, जनरल वाला जो बच्चा कम से कम ट्वेल्थ में 45% होना चाहिए और एस सी, एस टी और ओबीसी वाले की कम से कम 40% परसेंटेज होना चाहिए।
तो ये है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो फॉर्म भर सकता है। अब नेक्स्ट चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट मैंने यहाँ पर पुट किया है कि जो फॉर्म है एप्लीकेशन फॉर्म वो कैसे भरा जाएगा? वो ऑनलाइन भरा जाएगा बच्चों। ऑनलाइन भरा जाएगा, यहाँ पर कुछ भी ऑफलाइन का लिफाफा बना के भेजने की ज़रूरत नहीं है। और एप्लीकेशन फ़ीस भी उन्होंने मेंशन किया है कि यदि बच्चा जनरल और ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करता है तो उनको पंद्रह सौ रुपए पे करना होगा। ये एक अमाउंट स्टूडेंट लाइफ में बड़ा होता है, बट अभी तो हमारे पेरेंट्स इसको पे करेंगे। वहीं एस सी और अदर कोई कैटेगरीज है, वो सात सौ पचास रुपए सात सौ पचास रुपए उनको पे करना होता है। तो मैंने क्लियर मेंशन कर दिया कि भाई जनरल ओबीसी का स्टूडेंट है तो पंद्रह सौ रुपए पे करना होगा, एससी और एसटी का स्टूडेंट है तो सात सौ इक्यावन रुपए जो है वो उसको पे करना होगा। ये अमाउंट यहाँ पर मैंने मेंशन किया बच्चों, फॉर्म भरते समय ऑनलाइन आपको ये पेमेंट करना होगा। इसके अलावा डेट ऑफ़ एप्लीकेशन फॉर्म कब स्टार्ट हो रहा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट डेट है बच्चों, 15 नवंबर से। मैं आपको आगे ये भी बताऊँगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको प्रिपेयर रखने हैं ताकि आप फॉर्म भरना आपके लिए आसान हो। तो ये 15 नवंबर से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा इसी मंथ, और 6 दिसंबर तक आपके फॉर्म भरे जाएँगे। आपके पास लगभग 20 दिन का टाइम है। 15 तारीख से फॉर्म स्टार्ट हो रहा है, 6 दिसंबर तक फॉर्म भरा जाएगा। और बच्चों एग्जाम की एग्जैक्ट डेट उन्होंने नहीं दी है, बट आपको एक हिंट दे दिया है कि B.Sc Nursing Entrance RUHS के अंदर जो एग्जाम है that will be conducting third और फोर्थ वीक एट दिसंबर, मतलब इसी साल दिसंबर के लास्ट वीक में, नए साल से जस्ट पहले एग्जाम की डेट आ सकती है। तो अब हमारे पास है लिमिटेड टाइम, और इस लिमिटेड टाइम में हमें वो करना है ताकि हम गवर्नमेंट में सेलेक्ट होकर के गवर्नमेंट में B.Sc Nursing करके अपने घर वालों का सपना साकार कर सके। देखिए बच्चों, डेढ़ महीने की मेहनत और सीधा पाँच लाख की बचत करेगी। आप सोच सकते हो, डेढ़ महीने अच्छे से यदि आप मेहनत कर लेते हो तो आपके पेरेंट्स के लिए पाँच लाख की बचत होगी, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज से आपका B.Sc Nursing होगा। इसके अलावा फर्दर मैंने पुट किया बच्चों, ध्यान से देखिएगा, ready document online form apply time to require, मतलब जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरोगे तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको तैयार रखना है। अभी पंद्रह तारीख से फॉर्म स्टार्ट हो रहा है, आपको अभी से डॉक्यूमेंट प्रिपेयर रखना है। एक तो आपका ईमेल आईडी नहीं है तो बना लीजिएगा। वैसे आजकल इक्कीसवीं सदी में मुझे नहीं लगता कोई ऐसा बच्चा होगा जिसकी ईमेल आईडी नहीं है, नहीं है तो बना लीजिएगा, क्योंकि जब भी कोई फॉर्म भरते हो तो मस्ट है। उसके साथ पर्सनल मोबाइल नंबर, यदि आप अपना मोबाइल यूज कर रहे हैं वेल एंड गुड, नहीं घर में जिस पेरेंट्स का मोबाइल आप यूज करते हो, मदर या फादर, वो नंबर आपको पहले से प्रिपेयर रखना भरने के लिए। देन बर्थ सर्टिफिकेट, आपको अच्छे से पता है कि टेंथ की जो मार्कशीट है उसको हम बर्थ सर्टिफिकेट के रूप में कंसीडर कर सकते हैं। टेंथ की मार्कशीट पे आपकी डेट ऑफ बर्थ लिखी आती है। देन क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट ट्वेल्थ का भी चाहिए, ट्वेल्थ की मार्कशीट भी चाहिएगी। देन आइडेंटिटी कार्ड में आधार कार्ड चल सकता है और वोटर आईडी कार्ड चल सकता है। वोटर आईडी कार्ड ज्यादातर बच्चों के पास नहीं होगा, बट ये आधार कार्ड सबके पास होगा और गलती से भी नहीं है, बनवा लीजिएगा।
पासवर्ड, पासपोर्ट, देखिए पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ और सिग्नेचर। अभी आपको फोटोग्राफ अपलोड करना पड़ेगा तो पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए और एक अच्छा सा खूबसूरत सिग्नेचर, जो सिग्नेचर आप एग्जाम हॉल में बैठ के कर सकते हैं। ज्यादातर बच्चे ट्वेल्थ तक आते आते नाम ही लिखते हैं, कोई हिंदी में लिखता है, कोई इंग्लिश में लिखता है। सिग्नेचर हम लोग प्रोफेशनल कोर्स के बाद सीखते हैं, तो कोई इश्यू नहीं, आप नाम लिख सकते हो, उसी को हम सिग्नेचर कंसिडर कर सकते हैं बच्चों। ओके फाइन। इसके अलावा कास्ट सर्टिफिकेट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कास्ट सर्टिफिकेट एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। S C, S T, OBC वाले बच्चे यदि कास्ट सर्टिफिकेट नहीं बना तो तुरंत बनाएँ। आजकल ऑनलाइन का सिस्टम है, बन चुका है। यदि आपके पास टाइम है तो उसको अपडेट करवा लीजिएगा। तो कास्ट सर्टिफिकेट आपको सिलेक्शन के बाद जब काउंसलिंग में आप जाओगे तब मेजर रोल प्ले करेगा कि कौन सी कैटेगरी में आप हो और कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपको कॉलेज असाइन होगा। तो वो नहीं बना तो बना लीजिएगा और यदि बना है तो उसको रिन्यू करवा लीजिएगा बच्चों। अब बच्चों को जहन में आती है कि सर और कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए तो कहां से मिलेगी? वेबसाइट दे रखा W W W dot R U H S R A J dot O R G पे आप जाकर के और डिटेल मिल सकता है। और इसी वेबसाइट से पंद्रह तारीख से फॉर्म भरना स्टार्ट होगा। अभी जाके सर्च करोगे फॉर्म अवेलेबल नहीं है। Then more information, आपको और कुछ क्वेरी है तो आप zero one four one two seven nine five five two seven पे कॉल करके और फर्दर जानकारी ले सकते हैं, या फिर mail ID entrance R U H S at the rate Yahoo dot com पे आप मेल करके फर्दर इंफॉर्मेशन को ले सकते हैं बच्चों। ओके फाइन। अब बच्चों के मन में चला कि सर सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, कैसे बच्चों को सिलेक्शन मिलेगा? तो बच्चों यहां पर रिटन टेस्ट होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, सीबीटी जिसको बोलते हैं। और इस रिटन टेस्ट का क्राइटेरिया बता देता हूं। इस रिटन टेस्ट में मीडियम दोनों आने वाली है। बच्चे हिंदी मीडियम वाले हिंदी में क्वेश्चन पढ़ सकते हैं, इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश में पढ़ सकते हैं। बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। आप ये मत सोचे कि मुझे हिंदी इंग्लिश नहीं आ रहा है, दोनों भाषाओं में ये पेपर आएगा, दोनों भाषाओं में आप इस पेपर को सॉल्व कर सकते हो। Then दो घंटे का टाइम मिलेगा, मतलब आपके पास 120 मिनट का टाइम होगा इस पेपर को सॉल्व करने में। और इस पेपर में 100 एमसीक्यू आएंगे बच्चों, 100 एमसीक्यू आएंगे। मैं बता देता हूं 100 एमसीक्यू आएंगे, मतलब 120 मिनट का टाइम मिलेगा और इस 100 एमसीक्यू को आपको सॉल्व करना है। और खास बात, किसी भी प्रकार का नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इस बात का ध्यान रखना। फिर भी जब हॉल टिकट आए तो एक बार इंस्ट्रक्शन जरूर पढ़ना, कुछ चेंजेस होगा तो उस समय आपको पता चल जाएगा। बट अभी जो इंस्ट्रक्शन है उसमें नो नेगेटिव मार्किंग, मतलब हमें सौ के सौ क्वेश्चन अटेंड करने। यदि हॉल टिकट में कुछ नेगेटिव मार्किंग आता है तो उस समय आप अपना ख्याल रखिएगा। अभी की इंफॉर्मेशन आपको बता रहा हूं। अब बच्चों के मन में एक और बात कॉमन चल रही है कि सर सिलेबस क्या होगा, हमें पढ़ना क्या है।
तो my loving future generation of nursing profession, syllabus में फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी बच्चों, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों के 33.33% नंबर के एमसीक्यू आएँगे, टोटल 100 मार्क्स, सॉरी 100 क्वेश्चन आएँगे, 100 मार्क्स का आएँगे। और इन तीनों सब्जेक्ट में आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ, ये दोनों का इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों का फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी ध्यान रखिएगा, सब ट्वेल्थ का मत पड़ेगा। और अभी हमारे पास टाइम कम है, कम टाइम में हम कैसे इफेक्टिव रिजल्ट देना है, उसके लिए आपको कम से कम डेली 6 से 8 घंटे मिनिमम, ज्यादातर ज्यादा 10 से 12 घंटे स्टडी करना होगा। अब स्टडी करने के लिए आपके पास क्या है, बहुत सारे बच्चों को ये चिंता हो रही सर हम कैसे पढ़ें, तो मैं हमेशा कहता हूं है ना आपका JINC जोधपुर ऑनलाइन भी है ऑफलाइन भी है। तो जो बच्चा JINC जोधपुर नहीं पहुंच पा रहा है वो घर पे ऑनलाइन कोर्स को परचेज करके अपनी स्टडी कर सकता है। जो बच्चा जोधपुर आ सकता है वो ऑफलाइन क्लास में बैठ के अपनी स्टडी कर सकता है। मेहनत करनी होगी सिलेक्शन के लिए। और मैंने यहाँ मेंशन किया है B.Sc Nursing Entrance RUHS special course available है और इसका प्राइस बच्चों 2500 है, पच्चीस सौ रुपए का ये कोर्स है, जिसमें हर यूनिट के बाद बच्चों यूनिट टेस्ट दिया हुआ है, रिकॉर्डेड क्लास होगा, रिकॉर्डेड क्लास होगा और आप इस क्लासेस को कितनी भी बार देख सकते हो। ये जो रिकॉर्डेड क्लास है एक बार, दो बार, चार बार, कितनी भी बार देख सकते हो। फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी इलेवंथ और ट्वेल्थ का सिलेबस यहाँ पर आपको मिलेगा। और प्लस इसमें बच्चों प्रीवियस पेपर भी, प्रीवियस ईयर पेपर भी अवेलेबल है, ताकि एक आइडिया लग जाएगी सर पेपर किस तरीके का आता है। तो सिंपल तरीका है, आपको कुछ नहीं करना है, प्ले स्टोर पे जाना है, JINC जोधपुर का ऐप डाउनलोड करना है, अपनी मेल आईडी से लॉगिन करना है, बाई कोर्स पे जाना है और वहां सर्च करना है RUHS का ये एंट्रेंस कोर्स, इस पर क्लिक करके आप पेमेंट कर सकते हो, या फिर सीधा आप nine six three six zero three two six nine one पर फोन पे और पेटीएम करके इस कोर्स को परचेज कर सकते हो। आज से ही अपनी जर्नी को स्टार्ट कर सकते हो। यदि आप RUHS में राजस्थान गवर्नमेंट से B.Sc Nursing करना चाहते हो, फीस नहीं लगेगी, इससे गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके पास नहीं होगी। मैं आपको यहां पर नहीं छोड़ने वाला हूं। ये तो बात हो गई थ्योरी की। अब रोजाना 15 तारीख से JINC अपने यूट्यूब चैनल पर स्टार्ट करने जा रहा है डेली फ्री एमसीक्यू सेशन। और यहां पर मैंने मेंशन कर दिया है RUHS B.Sc Nursing Entrance Exam की अब होगी दमदार तैयारी टीम JINC के साथ 15 नवंबर से रोजाना शाम को सवा सात बजे। ये क्लास कहां होगी? ये होगी JINC Nursing and Medical Entrance के यूट्यूब चैनल पे। आपको यूट्यूब पे जाना है, JINC Nursing and Medical Entrance लिखना है, इस चैनल को सब्सक्राइब करना रेड वाला बटन दबा के, ताकि हर क्लास का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। और यहां होंगे बच्चों फ्री फ्री MCQ session, free MCQ session, जहां पर सारे सब्जेक्ट को JINC टीम के द्वारा एमसीक्यू के साथ आपको पढ़ाया जाएगा बाई लैंग्वेज में। और मैं उम्मीद करता हूं यह फ्री सेशन आपको मदद करेगा आपको अपने सपने तक पहुंचने के लिए। तो कोशिश जारी है, बने रहिए JINC परिवार के साथ, करें अपने सपनों को साकार। जय हिंद, जय भारत।